को अभी जिन मोहुर्त में करना चाहिए हमको सबसे आशान दूप में पहले गडपती की अश्चापना और गवरी की अस्थापना करनी चाहिए एक दिन पहले हमको गंगाजी की मिट्टी ला करके रख करके उसमें जौब होना चाहिए जल रालना चाहिए फिर मिट्टी का एक कलस रख करके उसमें जल भर करके जाल करके उसमें सारवोशदी है उसमें सुपाड़ी है हल्दी है चावल है रोरी है पुस्प है दुरुवा है और क्या करते हैं कुसा है इन को उस कलस पर एक स्वास्तिक का चिंद बनाना चाहिए बना करके फिर कलस के गले में हमको मंत्र के द्वारा मौली बाधना चाहिए बाधने के बार हमका पल्लो रख करके उस पर जो है पात्र में चावल हमको रखना चाहिए रख करके उस पर विदिवत जलदार और जटादार चुनरी उसपर विद्वत अच्छी तरे से उढ़ा करके देवी का या देवी सर्व होतेशु शकति रूपेण संसिता। या देवी सर्वभूते शू सुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् और उसके बाद वहां पर बैठ करके हम लोगों को नौ रात्र का नौ दिन का पाठ करना चाहिए देवी के पास उनको नैवेद्ध भोग लगाना चाहिए उनको दही भोग लगाना चाहिए